स्वागत नहीं करोगे हमारा? अरे स्वागत तो बनता है ना, कितना बढ़िया वीडियो लाया हो भाई। ये देखो आखिरी पांच महीने की स्ट्रैटेजी, अलग अलग केस बना के कि आपका क्लासेस बाकी है, क्लासेस हो चुका है, याद नहीं आ रहा है, है ना, अभी एक ग्रुप दे, दो ग्रुप दे, SPOM बहुत टाइम खा रहा है सर, क्या करे, पेपर सिक्स कैसे पढ़े, टारगेट डेट क्या रखे। तो एक overall guidance point of view से आपके लिए एक शानदार वीडियो लेकर आया हूँ, बहुत हेल्पफुल वीडियो रहने वाला है। लेकिन ये सब देखने के पहले वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब नहीं करता ना मेरा बाबू, सब्सक्राइब करने का फिर सुनने का, ठीक है। अब सुनना मेरी बात, मैं आपको इसके अंदर एक ओवरऑल पॉइंट ऑफ व्यू से गाइडेंस देने वाला हूं कि आखिरी पांच महीने में आपकी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। देखो एक प्लान तो आपका जो बिल्ड होएगा वो तो आपकी प्रिपरेशन के हिसाब से हर स्टूडेंट का अलग अलग बिल्ड होएगा, लेकिन ओवरऑल गाइडेंस मैं आपको जरूर दे सकता हूं, वही देने की कोशिश करूंगा और बहुत हेल्पफुल रहेगी अगर आपने इसको इंप्लीमेंट किया तो, ठीक है। सबसे पहली बात, अभी पांच महीना तो नहीं, इफेक्टिवली फोर पॉइंट फाइव मंथ्स बाकी है, बट मान लो पांच महीने के आसपास आपके लगभग लगभग बाकी है, ठीक है। अब इसमें अगर आप ये केस में फॉल करते हो जहां आपकी क्लासेस पेंडिंग है, तो सबसे पहले क्या करना चाहिए? मुझे लगता है अगर आपकी क्लासेस पेंडिंग है तो इसी वजह से यहाँ इंपैक्ट आता डिसीजन में कि एक ग्रुप दे कि दो ग्रुप दे। अब आप पता है क्या करो, ये पेंडिंग क्लासेस को सबसे पहले तत्काल प्रभाव से निपटाने का कोशिश करना। जैसे फॉर एग्जांपल क्लासेस चल रही है ना, तो आप दिन का दस घंटे का टारगेट रखोगे, कितने, दस घंटे का। उसमें आप पता है क्या करोगे, आठ घंटा आप क्लास देखोगे और एक बोनस टिप दे रहा हूं, आप दो घंटा इसको तुरंत के तुरंत क्लास के बाद रिवाइज कर लेना। उससे पता है क्या होगा, क्लास के साथ साथ ही आपकी पहली रिवीजन हो जाएगी। तुम समझ रहे हो, क्योंकि आप इसको लेटेस्ट लेटेस्ट पढ़ रहे हो ना, तो एक तो फ्रेश है माइंड में, प्लस तुरंत रिवाइज किया तो आपके फर्स्ट रीडिंग में कंसिडर हो जाएगा। तो उससे होगा क्या, अगर आपकी क्लासेस थोड़ी लेट भी खत्म होती है ना, तो भी आपने एक बार पूरा पढ़ने का समय बचा लिया है ना। और अगर आपने इसको अभी के अभी रिवाइज कर लिया ना, तो फिर आपको बाकी सब्जेक्ट जो आपने पहले कर रखे उसको रिवाइज करने का समय मिल जाएगा, ठीक है। तो ये अगर पेंडिंग है तो प्लीज ये स्ट्रेटेजी फॉलो करना और समय देना पड़ेगा आपको। देखो आप अगर क्लियर करना चाहते हो ना, तो ऐसा तो मेरे पास कोई तोतका नहीं है कि आप पांच छह घंटा पढ़ो पास हो जाओ। एट टेन आवर्स ट्वेल्व आवर्स जितना स्ट्रेस कर सकते हो करो, स्पेशली अगर आप बोथ ग्रुप देने वाले हो तो करना ही पड़ेगा, ठीक है। अब इसी के साथ मैं इसकी बात भी कर लेता हूं कि अगर क्लासेस पेंडिंग है तो सर क्या मैं बोथ दे सकता हूं क्या? हंड्रेड परसेंट दे सकते हो। सिर्फ एक सवाल अपने आप से पूछना, जो पेंडिंग क्लासेस है, मुझे लगता है दो ग्रुप अगर रिवाइज करना है ना, तो किसी भी इंसान को तीन महीना तो बेयर मिनिमम चाहिए। तीन महीना मतलब ऑफकोर्स अगर आपकी क्लासेस हो चुकी है तब तो आप बहुत अच्छे पोजीशन में हो, लेकिन क्लासेस पेंडिंग है मैं उनके लिए बात कर रहा हूँ, तीन महीना चाहिए। इसका मतलब अगर आपकी एग्जाम नवंबर में है तो आपका जुलाई थर्टी फर्स्ट should be deadline, जिधर तक क्लासेस मोटा मोटी नाइनटी नाइनटी फाइव परसेंट कंप्लीट हो जानी चाहिए, ताकि आखिरी के तीन महीने में आप दो रिवीजन प्लान कर सको। सो दो रिवीजन हो जाएगा आखिरी के तीन महीने में, उसका प्लान मैं डाल दूंगा उस समय पर, टेंशन मत लेना, ठीक है। तो आपको ये प्लीज कोशिश करनी है क्लासेस थर्टी फर्स्ट जुलाई तक हो जाए।
ओके, तो उसके लिए आप ये स्ट्रेटेजी फॉलो करना, पहली चीज। सेकंड, सेकंड केस, अगर क्लासेस कर ली एकदम अच्छे से, अभी आप उस पोजीशन पे खड़े हो कि क्लासेस अब हो चुके हैं, रिवीजन वाले स्टेज पे अभी आप, भाई you are in a very good position. मैं पहले ही बता रहा हूँ, अगर आपको बाकी कोई लोग बोले ना कि अभी ये बहुत मुश्किल होता है, तुझे याद नहीं आ रहा था, तू तो गया काम से, भाई कुछ नहीं, it is normal. Classes done properly का ये मतलब नहीं कि आपको सब कुछ एकदम अच्छे से याद आएगा। क्लासेस डन प्रॉपरली का ये मतलब है तब आपने अच्छे से पढ़ी थी क्लासेस, नोट्स बनाए थे, रिवाइज किया था। मैं बता रहा हूं ना, आप जब पढ़ने बैठोगे ना समय लगेगा। अगर आपने कोई क्लासेस सपोज तीन महीने लगा के की है, तीन महीना मतलब आवर्स में बोलो तो दो सौ घंटे क्लास किया आपने, तो उसको रिवाइज करने में आपको सौ घंटे देने पड़ेंगे। ऐसा जादू नहीं है कोई दो सौ घंटे का कंटेंट बीस घंटे में रिवाइज हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है भाई। सौ घंटा आज भी लगेगा, तो आपके पास समय है वापस रिवाइज करने को। ये मत सोचो कि मेरे को याद नहीं आया तो क्या, अरे याद तो नहीं आएगा, वो नॉर्मल है, तुम समझ रहे हो, लेकिन समय देना पड़ेगा। बट अगर आपने ये काम अच्छे से किया ना, you are in a very good position. पहले बता रहा हूँ, बोथ ग्रुप देना। अगर आज जिस दिन आप ये वीडियो देख रहे हो उस दिन तक आपका सब क्लासेस हो चुका है, apart from of course paper six, paper six छोड़ दो, बाकी सब कुछ हो चुका है। Give both groups, you are in a very good position, निकल जाओगे भाई। और दो ग्रुप देने का फायदा होता है, मैं बता रहा हूँ तुमको। तुम जब सिंगल ग्रुप देते हो ना तो मेहनत आधी करते हो, दो में तुम मेहनत डबल करते हो, मानो ना मानो। तो दो ग्रुप देना। हाँ, एक होता है कि चलो चालू ही नहीं किया अब तक और नवंबर में एग्जाम है तो फिर एक ही देना पड़ेगा, तुम समझ रहे हो क्या, ये ध्यान रखना। केस थ्री, सर क्लासेस की तो थी, याद नहीं आ रहा है, मतलब या तो याद नहीं आ रहा है या फिर ढंग से नहीं की थी। चार दिन देखा एक दिन छुट्टी, पांच दिन देखा एक दिन छुट्टी, रिवाइज तो भूल ही जाओ, नोट्स तो भूल ही जाओ, कुछ नहीं बनाया सर, नाम का क्लासेस किया था बस। ये सिचुएशन है ना, तो देखना कितना काम खराब किया था उसके अंदर। अगर थोड़ा बहुत काम खराब किया था क्लासेस देखते समय तो, तो फिर आप रिविजन वीडियोस यूट्यूब वगैरह पे देखना, वहां से काम बन जाएगा। एकदम ही काम खराब किया था, क्लासेस देखी नहीं थी, नाम की लेके रखी, खरीद करके देखी नहीं, या फिर देखी तो ऐसे देखी कि भगवान जाने क्या देखा, कुछ याद ही नहीं है। तो ऐसा सिचुएशन है ना, तो consider going for a good fast track batch. मैं पहले ही बता दूं, अगर आपका अटेम्प्ट नवंबर में है ना, कोई भी कोई रेगुलर बैच नहीं लेगा, ठीक है। मतलब मैं मेरी बात, मेरे सब्जेक्ट की बात नहीं करूँ, कोई भी सब्जेक्ट की बात करूँ, रेगुलर बैच मत लेना। वो सुनने में तुमको लगेगा पचास साठ घंटे का ही फर्क है, भाई वो पचास साठ घंटे दस दिन खाएंगे तुम्हारे, दस दिन में दो सब्जेक्ट का एक रिविजन होता है, तुम समझ रहे हो। तो ये मतलब ना फिफ्टी सिक्सटी आवर्स ही तो है भाई, बहुत होता है वो, ठीक है। तो go for a fast track batch, good. जैसे for example I am confident कि मेरा अगर तुम नवंबर के लिए फास्ट ट्रैक मिलोगे तो भी सफिशिएंट है, इट इज कंप्लीटली मतलब ensuring the full coverage, don't worry about it. तो क्लासेस अगर पेंडिंग भी है, लेनी बाकी है ना, तो ले लेना, फास्ट ट्रैक लेना, रेगुलर मत लेना। देखो मेरे लिए कितना आसान है बोलना रेगुलर बैच ले लो, मेरा तो फायदा ही है ना, फिर भी फास्ट ट्रैक बोल रहा हूँ तो सोच समझ के बोल रहा हूँ, कुछ ध्यान रखना। तो ये बट तब करना जब क्लासेस ढंग से की नहीं और एकदम ही जरूरत है तो, ठीक है। तो ये तीन केस में आप फॉलो करके, तो इसमें अगर हो तो इवैल्यूएट करो थर्टी फर्स्ट जुलाई तक कर पाओगे क्या? If yes go for both group, if no then opt for single group, ठीक है। सर सिंगल ग्रुप में टारगेट कब तक का रहना चाहिए बताऊंगा, don't worry. Classes done properly both ही दो भाई, ये नहीं कि एकदम ही काम खराब है तो बेसिकली आप ये सिचुएशन में आ जाओगे, फिर क्लासेस पेंडिंग ही मान के चलना जहां जहां काम खराब किया हुआ है, फिर देखना थर्टी फर्स्ट जुलाई तक कर सकते हो क्या, जो भी सही करना है अपने को। अब उसके अलावा आता है एक ग्रुप दे कि दो ग्रुप दे सर। तो मेरे को लगता है अगर आप <coughs> अगर आप थर्टी फर्स्ट जुलाई तक क्लासेस कर सकते हो गिव बोथ, नहीं तो गिव सिंगल। ऑफकोर्स ये मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से, कभी कभी बच्चे को ऐसा लगता है सर मैं क्लासेस तो थर्टी जून तक ही कर लूंगा, लेकिन मेरे को नहीं देना है बोथ, मेरे को सिंगल ही देना है, then go for single, but be firm on your decision, take a decision, stick to it. ऐसा नहीं कि आज बोला बोथ, दो दिन की ज्यादा बात की, फिर बोला सिंगल, फिर बोला नहीं नहीं तीसरे बात की बोला बोथ, है ना, ये नहीं। डिसीजन लो, एक बार अच्छे से सोच के लो, जितना सोचना सोच लो, फिर डिसीजन लो, उसी पे काम करो। तुम समझ रहे हो, बार बार ऐसे उछल कूदी मत करो उसके अंदर, ठीक है। टाइमलाइन आपको मैंने एक्सप्लेन कर दी, उससे आपको हेल्प हो जाएगी। उसके अलावा सर ये एक सवाल और आता है, सर SPOM मेरा पेंडिंग है, मेरा टाइम खा रहा है, मेरा मेन टाइम खा रहा है SPOM। एक सेकंड, SPOM तुम्हारे सिलेबस का ही पार्ट है ना, तुम्हारे CA final में सीए बनने का ही पार्ट है ना, तो सबसे पहले इसको है ना एक्सक्लूड करना छोड़ो। तुम पता है क्या करते हो, तुमको लगता है ये तुम्हारा सिलेबस का पार्ट ही नहीं है, और तुम ऐसा मान के चलते हो कि पता नहीं बोझा डाल दिया तुम्हारे ऊपर। ए, छह पेपर क्यों देने, क्योंकि दो निकाले तो दो यहां डाले ना, तो ऐसा समझ लो दो पेपर तुमको ऐसे कवर करने को मिल रहा है कम टाइम में। तो इसको सबसे पहले सिलेबस से एक्सक्लूड करना छोड़ो, ठीक है। ये तुम्हारे सीए बनने के जर्नी का ही पार्ट है, उसको कंसिडर करना सीखो पहले। अपने को अपन तो मान के चले कि छह पेपर है, ये दो तो पता नहीं क्यों आ गए मेरी जिंदगी में, भाई पहले आठ होते थे, वो छह क्यों है, क्योंकि दो तुम्हारे लिए आसान कर दिया अभी, तो आसान है क्या वो तुम देखो। तो अगर ये टाइम कंज्यूम कर रहे हैं, दो ना भाई टाइम देके खत्म करो उसको। अब सर हम ये इसके अंदर कहां से फिट करें इसको, भाई SPOM अगर तुमको पूरा दिन देने जान पे आ रहा है तो आधा दिन दो, है ना। और मैं बोलूंगा सबसे पहले इसकी जो दो लॉ कॉस्टिंग की जो फोर्टी फोर्टी आवर्स की क्लासेस है वो कंप्लीट करो, पहले वो कंप्लीट करो, स्लॉट बुक करो, फिर जब इसका सेल्फ स्टडी करोगे तो आधा दिन ये करो, आधा दिन मेन सब्जेक्ट करो, चलेगा, ध्यान रखना। तो इसको पहले एक्सक्लूड करना छोड़ो भाई, ऐसा दिल पे मत लो, ज्यादा टाइम का टाइम तो खाएगा ही ना भाई। उसके अलावा सर पेपर सिक्स के लिए कैसे पढ़े, वो आईबीएस वाला आता है ना, वो मिक्स ऑफ ऑल पेपर्स। सबसे पहले इसका टेंशन आप आज तो नहीं लोगे, क्यों? तुम्हारे पांच पेपर अच्छे से हो गए क्या? ये इसमें क्या है, पांच पेपर और दो आईबीएस वाले पेपर, सात पेपर का मिक्सचर है। तुम्हारे वो पांच और दो ये हो गए क्या, सॉरी SPOM वाले दो पेपर है ना, ये दो पेपर और वो पांच पेपर मिला के बनता है ना ये, वो तुम्हारा सब हो गया क्या अच्छे से? नहीं ना, तो इसका टेंशन लेने का नहीं। ये कब करने का, जब तुमने वो पांच सब्जेक्ट के अच्छे से क्लासेस कर ली, उसको एक बार एटलीस्ट रिवाइज कर लिया, उसके बाद कहीं सपोज आपका अगर अटेम्प्ट आपका नवंबर में, तो समझ लो दो महीने पहले उठाना इसको, है ना, और देखना फिर इसमें क्या करना है, आईसीएआई ने केस स्टडीज दे रखी है, ठीक है, इसके ऊपर वो प्रैक्टिस कर लेना बस, ठीक है। तो इसका तब बात करने का, और मैं इसके ऊपर डाल दूं, डाल भी दूंगा वीडियो कैसे थोड़ा प्रिपेयर करना है, बट अभी मत सोचो इसके बारे में। उसके अलावा sir target date of class completion both group की बता चुका मैं, ये डेडलाइन है, ठीक है, डेडलाइन थर्टी फर्स्ट जुलाई, इसके आगे नहीं बढ़ सकता दो बोथ ग्रुप, ठीक है। अगर आप इसके आगे भी क्लासेस देख रहे हो तो फिर थोड़ा सा दिक्कत आएगा। मैं ये नहीं बोला पॉसिबल नहीं है, बट मैं एक एवरेज स्टूडेंट के लिए मान के चल रहा हूँ कि यार थोड़ा तकलीफ हो जाएगा फिर थर्टी फर्स्ट जुलाई के आगे क्लास जा रही है तो, ठीक है। तो उस केस में फिर आपकी मेहनत डबल होनी चाहिए। कभी कभी ऐसा होता है कि यार पाँच दस दिन एक्स्ट्रा लगने वाले, कोई दिक्कत नहीं है, मेहनत डबल करना उस केस में फिर, ठीक है। सर अगर हम सिंगल ग्रुप दे रहे हैं तो मुझे लगता है दो महीने आपको बेयर मिनिमम बचने चाहिए after the classes for revising a single group, ठीक है। तो अगर आपने इसका समझ थर्टी फर्स्ट अगस्त तक भी टाइम लिया ना, कोई दिक्कत नहीं है। सितंबर अक्टूबर two months are very sufficient to revise. Sir दो महीने में हो जाएगा, आराम से हो जाएगा भाई, ठीक है। देखो मैं बताऊं, आज के समय जब तुम खड़े हो ना, where you have four point five months approximately, it is a lot of time है समय पास होने वाले इंसान के लिए, लेकिन पास होने वाले इंसान के लिए समय है, टाइम वेस्ट करने वाले इंसान के लिए समय नहीं है। तो अगर आप मेरे से पूछोगे ना सर आज के दिन मैं खड़ा हूँ यहाँ मेरे लिए पॉसिबल है क्या, हंड्रेड परसेंट पॉसिबल है, बट मेहनत करने वाले हो तो हंड्रेड परसेंट पॉसिबल है, ध्यान रखना। तो अगर आपने एक ग्रुप के लिए थर्टी फर्स्ट अगस्त का टारगेट डेट रखा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके अलावा बोनस टिप ये मैं ऑलरेडी दे चुका, बट फिर से बता देता हूँ, अगर कोई क्लासेस पेंडिंग है और क्लास अभी देख रहे हो ना, make sure you are revising daily after classes. तुमको अंदाजा नहीं है उसका क्या बेनिफिट होने वाला है। बस मेरी बात मान लेना, मेरे कहने पे ये कर लेना कि क्लासेस कोई पेंडिंग है तो ठीक है। अगर क्लासेस हो चुकी है तब तो आप अपने रिवीजन स्टेज में तब तो करते हुए चलो नॉर्मल रिवीजन, ठीक है। तो ये मैंने सोचा कि आपको एक छोटा सा गाइडेंस दे दूं regarding the last five month strategy. I hope this was helpful. अगर हेल्पफुल लगे तो भाई लाइक करके जाना वीडियो को, और अगर कुछ दिक्कत वगैरह है, कुछ प्रॉमिस करना है तो कमेंट सेक्शन आप ही का है, कर देना, ठीक है। उसके अलावा अभी तक देखने का सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर कर लेना, उससे मेरे को मोटिवेशन मिलती है ऐसे और वीडियोस बनाने के लिए, ठीक है। तो प्लीज़ कीप वर्किंग हार्ड, बाकी मैं हूँ तुम्हारे साथ, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो शुक्रिया everyone, thank you so much, bye bye everyone, take care, see you all, bye bye.